बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुरूद शरीफ पढ़ने से रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है। अपने रिज़्क़ रोज़ी में बरकत चाहते हो रोज़ाना आयतल कुर्सी पढ़कर काम शुरू किया करो। ज़ीरे का इस्तेमाल चेहरा जवान रखता है। मीठी चीज़ें खूबसूरती और सेहत के लिए जहर हैं। खरबूजे के बीज खुश्क करके चबाने से यादाश्त कमज़ोर नहीं होती। जामन की लकड़ी को घर में जलाकर धुनी देने से कीड़े मकोड़े भाग जाते हैं। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। रोज़ाना एक केला खा लेने से गुस्सा, ज़हनी दबाव और चिड़चिड़ापन ख़त्म हो जाता है। दूध पीकर खजूर खाने से दिमाग तेज़ होता है। पालक खाकर फ़ौरन सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती। अंगूर खाने के बाद ऊपर से पानी हरगिज़ ना पियो, इससे बदतरीन हैज़ा हो सकता है। खाने के दौरान ज़्यादा पानी पीने से नाखून कमज़ोर हो जाते हैं। घर से नहूसत ख़त्म करनी है तो सूरज गुरूब होने के बाद एक अगरबत्ती घर में जला लो, घर से नहूसत हमेशा के लिए चली जाएगी। सूखे धनिया की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिए। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। अगर आप चूहों से तंग आ गए हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडे का खोल रख दो, चूहे भाग जाएंगे। अगर पेट में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लहसुन के तेल से पेट की मालिश करो, इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा। जो आलू ज़्यादा खाता है इसका वज़न बढ़ जाता है। हमल की वजह से कमज़ोरी बढ़ जाए तो छोटी इलायची को गुड़ वाले पानी में डालकर पी लो। दही के अंदर इलायची डालकर पी लो, लूज़ मोशन आना रुक जाएंगे। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता, दिल का दौरा पड़ने से रोकती है। बदनुमा दाग धब्बे वगैरह ख़त्म करने के लिए करेले के छिलकों को पीसकर इसमें दो चम्मच टमाटर का रस डालकर दाग धब्बों पर लगाने से कई सालों के पुराने दाग धब्बे भी दूर हो जाते हैं। डिप्रेशन की बीमारी हो तो पुदीने की खुशबू सूंघ लिया करो। नहार मुँह सेब खाने से कब्ज़ ख़त्म होती है। जो ज़्यादा बोलता है इसकी दलील में कोई वज़न नहीं रहता। तेज़ाबियत से बचने के लिए थोड़ा खाना खाओ, ज़्यादा ना खाओ। बिस्तर के सरहाने को बुलंद रखो। घर से जादू और जरासीम भगाने के लिए कलौंजी की धुनी देनी चाहिए। दूध गर्म करके पी लेने से हड्डियां नहायत मजबूत हो जाती हैं। हल्दी वाला दूध पीने से सांप या बिच्छू का जहर जल्दी असर नहीं करता। डिप्रेशन की वजह से मामूल से ज़्यादा तीन से चार गुना ख्वाब ज़्यादा देख सकते हैं। कच्चे फल और कच्ची रोटी खा लेने से जहन कमज़ोर हो जाता है। पैदल चलने से पहले अंजीर खा लेने से घुटनों में ताकत पैदा करती है। खाना हमेशा चबा कर ठहर ठहर कर खाने से वज़न कम होने लगता है। रात को खाने में पीतल के बर्तन का इस्तेमाल करने से खूबसूरती के अंदर इजाफा हो जाता है। खुश्क पुदीना बदन पर मल लेने से बदन के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। अदरक का रस बालों पर लगाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रात की रानी के पौधे की जड़ का पानी निकाल कर पीने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया।
जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगे वो मछली का इस्तेमाल किया करें। सुबह उठते ही नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश करो, हर किस्म की हारिश दूर हो जाएगी। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दो क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सर समझा जाता है। जिल्द के दाग धब्बे दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। खाना जल्दी हज़म नहीं होता, अर्के प्याज का इस्तेमाल कब्ज़ की प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जी से बचने में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है और ये जुनून पागलपन का इलाज है। जिन लोगों का मैदा ख़राब हो इन लोगों को चाहिए आलू वाले पानी में इसबगोल का छिलका डालकर सुबह टाइम पीने से ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने के बाद जहर बन जाते हैं। आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे के टेम्परेचर पर छोड़ा जाए, दोनों सूरतों में इसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। चावल को दोबारा गर्म करके खाने से इसमें बैक्टीरिया पैदा होते हैं, किसी तरह ख़त्म नहीं होते, जो इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़हरीले साबित हो सकते हैं। बच्चों को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्ठे कमज़ोर हो जाते हैं। अक्सर औकात बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छुड़वा देना चाहिए। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ ना बाकी रहने वाला है। अगर तुम माजी और मुस्तकबिल में उलझे रहोगे तो हाल कैसे गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। जिगर की बीमारी में चेहरे की रंगत पीली पड़ जाती है। पानी में हल्दी डालकर पीने से पेट की सफाई हो जाती है। नहार मुँह पानी पी लेने से इंसान का दिमाग तेज़ होता है। प्याज को चार टुकड़ों में काट कर कमरे में रख लो, ज़ुकाम की बीमारी कभी नहीं होगी। चंबेली का तेल सर पर लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। कच्चे अमरूद खाने से दांत तेज़ होते हैं। नहार मुँह लंबी लंबी सांस लेने से दिल की बीमारी कम होती है। वाशरूम की बू ख़त्म करने के लिए शहतूत की लकड़ी जलाकर रख दो, बू ख़त्म हो जाएगी। सुबह नहार मुँह कद्दू का एक टुकड़ा खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। गन्ने की गंडेरियाँ चूसने से रुका हुआ पेशाब खुल जाता है। नहार मुँह नीम गर्म शहद चाटने से उम्र में इजाफा होता है। खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन पानी के साथ खा लेने से मोटापा दूर हो जाता है। गर्मियों के मौसम में तरबूज का इस्तेमाल करने से आप बहुत सी बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। जो लोग कब्ज़ की वजह से परेशान हैं वो गोश्त का इस्तेमाल ना करें। खीरा खाने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। फ्रिज से अगर फलों और सब्जियों की स्मेल दूर करनी है, एक नींबू काट कर रख दें। खाने के फौरी बाद नहाना सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। अदरक का छोटा सा टुकड़ा चबाने से जिस्म में मौजूद गैर ज़रूरी गैस फितरी तरीके से खारिज हो जाती है। बत्तीस बार एक लुकमे को चबाओ। सुबह साठ फ़ीसद खाओ, दोपहर को तीस फ़ीसद खाओ और शाम को दस फ़ीसद खाओ।
प्याज को चीर कर कुछ देर फ्रिज में रख दो, इससे प्याज काटते वक्त आंखों में आंसू नहीं आएंगे। दिल के दर्द, मैदे की सोजिश और निज़ाम की खराबियों में अनार मुफीद चीज़ है। प्याज का इस्तेमाल मुख्तलिफ़ किस्म के मौसमी इन्फेक्शन से बचाता है। दालचीनी के मुसलसल इस्तेमाल से याददाश्त बेहतर होती है। कान का दर्द बहुत तकलीफ़ देह होता है। सरसों के तेल का इस्तेमाल कान के दर्द के लिए मुफीद है। सरसों के तेल में लौंग जलाकर ये तेल कान में डाला जाए तो कान के दर्द को बहुत फ़ायदा होता है। इसके अलावा सिर्फ गर्म सरसों का तेल भी कान में डालने से कान का दर्द ठीक हो जाता है। बहरापन का भी इलाज है। अगर हाथों की जिल्द सख्त हो जाए, धूप में बैठने से जिल्द नरम हो जाती है। रोज़ा रखने से पेट की बीमारियां ख़त्म होती हैं। बादाम और अंजीर का मिल्क शेक पीने से आपको किसी भी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ती। मसूड़ों में दर्द हो या सोजन, पाँच ग्राम फटकरी को एक गिलास पानी में गर्म कर लीजिए। जब फटकरी पिघल जाए तो इसको दांतों और मसूड़ों पर मसल लें, जल्द अफाका होगा। दांतों पर नीम के दरख्त की मिसवाक रगड़ो, दांत का कीड़ा ख़त्म हो जाएगा। जिसकी सांस फूल जाती हो वो बेर खाए, ये बीमारी दूर हो जाएगी। अगर ख्वाब में बकरी नज़र आए समझ लो रिज़्क आने वाला है। सिगरेट नोशी नहीं करनी चाहिए। अंडे खाने से नज़र तेज़ होती है। रात को खजूर खाने से मैदा खुश्क नहीं होता, मैदे का कैंसर नहीं होता। खून की गर्मी और ब्लड प्रेशर को ख़त्म करने के लिए कद्दू मुफीद चीज़ है। थूकने से बदन में पानी की कमी होती है। पेट का दर्द ना जाता हो नहार मुँह दही खा लिया करो। करेले का पानी पीने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। वो औरत कभी बूढ़ी नहीं होगी जिसका मर्द इसकी बार बार तारीफ़ करे। दो फल औरतों की खूबसूरती को चार चांद लगा देते हैं, वो हैं माल्टा और अलीची। सफ़ेद प्याज का रस बालों पर लगाओ, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। गाजर का हलवा दिल के मरीज़ों के लिए फ़ायदा मंद है। तहज्जुद बहुत लाडली इबादत है। इस इबादत को जो पहुंच गया अल्लाह का पसंदीदा शख्स बन गया। तहज्जुद की नमाज ये सबूत देती है तुम्हें अल्लाह से और अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। रब जिसे अपनी मोहब्बत से नवाजता है तहज्जुद तक लाता है। तहज्जुद पढ़ने वाले की दुआ कभी रद्द नहीं होती। सुबहान अल्लाह। अगर आप अपने चेहरे पर नूर पैदा करना चाहते हैं, रोज़ाना सूरत नूर की आयत नंबर पैंतीस एक मरतबा पढ़कर अपने ऊपर फूंक लें, इंशाअल्लाह नूर ही नूर पैदा होगा। ग्यारह खजूरें रात को पानी में भिगो कर रख दें। सुबह गुठली निकाल कर दूध में शामिल करके मिल्क शेक बनाकर पी दें। बच्चों को पिलाएं, कुछ दिनों में कद बढ़ जाएगा। अलसी उबाल कर इसमें चंद कतरे नींबू का रस डालकर शहद डालकर नोश फरमाएं, नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात मिल जाएगी। रात के खाने से पहले इक्कीस काली मिर्चों का कहवा पी लें, सांस फूलना, फेफड़ों पर पानी चढ़ जाने का मसला दूर हो जाएगा। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें। शुक्रिया।